Hello friends, I hope कि आप अच्छे होंगे और KVS TGT WE की प्रिपरेशन स्टार्ट कर दी होगे। देखिए, हम लोग KVS TGT WE previous year question paper solve कर रहे थे जो कि 2018 का है, और अब तक हम लोग अपने 5 एपिसोड कर चुके हैं। ये छठा एपिसोड है और उन पाँचों एपिसोड में हमने, अ, 2018 के पेपर सॉल्व किए, जिसमें अब हम लोग टेक्निकल वाले पार्ट में आ चुके हैं और टेक्निकल वाले पोर्शन को डील कर रहे हैं और बेसिकली ये electrical और electronics वालों के लिए है। तो चलिए आज का देखते हैं कि है कैसा क्वेश्चन है। अ, आगे जो पूछे गए क्वेश्चंस हैं, जिसमें से पहला क्वेश्चन हमारा सेवेंटी फर्स्ट नंबर का है और ये हमसे पूछ रहा है कि the R M S value of a sine wave whose average value equals 7.644 volt is. यहाँ पे हमसे आर एम एस वैल्यू पूछा है साइन वेव का, तो डायरेक्टली हम इसको कैसे निकाल सकते हैं, क्योंकि हमको पता है आर एम एस अपान एवरेज क्या होता है। आर एम एस अपान एवरेज हमारा फॉर्म फैक्टर होता है और फॉर्म फैक्टर साइनोसॉइडल वेव का आपको पता होगा शायद कि 1.11 होता है। अब यहाँ पे अगर हमको ये पता है तो आर एम एस आराम से निकल गया हमारा। R M S is equals to क्या हो जाएगा, ये 7.644 इंटू ये 1.11, क्योंकि ये हमारा यहाँ पे आकर मल्टीप्लाई हो जाएगा। अब इसको हम सॉल्व करेंगे, देखिए 7 है और ये 1 है, लगभग 8 और 9 के बीच आएगा क्योंकि ये 7 से अधिक है, 7.5 है और ये 1 है, तो हमारा मिलता जुलता ऑप्शन देखेंगे तो फोर्थ है। तो पूरा का पूरा मल्टीप्लाई करने का ज़रूरत भी नहीं है और आपका सीधा आंसर आ जाएगा 8.484। ठीक है, तो चौथा इसका ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। देखिए इसको एक और तरीके से कर सकते थे, मतलब समझने के लिए कि R M S upon average, R M S हमको पता है ये होता है V M by root two, किसका, साइनोसॉइडल वेव का, और एवरेज वैल्यू क्या होता है इसका, two, two V M upon pi. ठीक है, टू वी एम अपान पाई होता है। अब यहाँ पे हमको एवरेज वैल्यू पता है, ठीक है, तो एवरेज वैल्यू यदि पता है तो हम यहाँ पे सीधा पता कर सकते हैं कि two V M upon pi is equals to average value 7.644 है, इससे हमको वी एम मिल जाएगा, ये वी एम, ठीक है, इससे हमको ये वी एम मिल जाएगा। अगर हमको ये वी एम मिल गया एक बार तो हम आर एम एस वैल्यू आराम से कैलकुलेट कर सकते हैं, क्योंकि V M upon root two होता है। जब वी एम मिल जाएगा उसमें अब आई अंडर रूट टू कर देंगे तो हमारा ये आंसर निकल के आ जाएगा। आप एक बार सॉल्व करके देख भी सकते हो। और यहाँ पे जो एवरेज वैल्यू होती है साइनोसॉइडल वेव की, साइनोसॉइडल वेव की वो देखिए होती एक्चुअली ज़ीरो है, लेकिन वो ओवर अ साइकिल, ठीक है। हमको अगर कभी पूछे कि एवरेज वैल्यू क्या होता है, ये पूछ भी सकता है, तो वो अगर मेंशन किया है तब तो ठीक है, आ, कि अ साइकिल हमको पूछ देता है कि ओवर अ पीरियड कितना होगा, लेकिन अगर कुछ मेंशन नहीं किया है तो वो ऑलवेज होता है 0.637। ठीक है, ये आपको, अ, मीन्स एवरेज वैल्यू ये होता है टू वी एम अपन पाई से जो भी आप निकाल लोगे लगभग इतना ही आता है, तो एवरेज वैल्यू हमारा इतना होता है। और अगर आपको ओवर अ पीरियड पूछे तो अब आपको ज़ीरो बताना है। I hope कि ये आपको समझ में आया होगा।
आगे चलते हैं, देखिए आगे क्या है हमारा 72 नंबर का question, a short time constant is defined as no more than the pulse width in time for the applied voltage. यहाँ पे शॉर्ट टाइम कांस्टेंट हमसे पूछ रहा है। शॉर्ट टाइम कांस्टेंट जो होता है, अ, क्या डिफाइन करता है, वो शॉर्ट टाइम, अ, कांस्टेंट जो होता है वो 1/5 होता है, 1/5 द पल्स विड्थ, ठीक है, 1/5 the pulse width in time for the applied voltage होता है। तो इसका थर्ड वाला ऑप्शन करेक्ट है। देखिए कुछ चीज़ों, अ, पे हमको याद करना पड़ेगा और याद करने के अलावा हमारे पास कोई ऑप्शन भी नहीं होता है। हाँ, उसको अगर हम लोग एक बार समझ ले तो, अ, बेटर है, बट अधिकांशतः चीज़ों को हमको याद ही करना होता है क्योंकि ये जेई लेवल के क्वेश्चंस होते हैं। और यहाँ पे अगला जो क्वेश्चन हमारा 73, the point at which a magnetic material loses its ferromagnetic properties is called. देखिए मटेरियल साइंस से हमारा क्वेश्चन है। तो अगर हम बात करें यहाँ पे कि क्यूरी टेम्परेचर, अ, जो आपने सुना होगा क्यूरी टेम्परेचर है, क्यूरी टेम्परेचर क्या होता है, जब यहाँ पे ये अगर हम आपको दिखाएँ एक ऐसे ग्राफ, ठीक है, तो यहाँ पे ये जो होता है अगर आपका पर पैरामैग्नेटिक का है, ठीक है, पैरामैग्नेटिक मटेरियल, और ये जो आपका है अगर ये आपका फेरोमैग्नेटिक मटेरियल का है, तो फेरोमैग्नेटिक मटेरियल अगर आप टेम्परेचर को यहाँ से इंक्रीज करते जाते हो, ये आपका टेम्परेचर है, ठीक है, और ये आपका, अ, टेम्परेचर हो गया, और ये आपकी ससेप्टेबिलिटी होती है यहाँ पे, ठीक है, ससेप्टेबिलिटी। तो फेरोमैग्नेटिक मटेरियल एक टेम्परेचर पर जाने के बाद, जैसे यहाँ पे आने के बाद इसके बराबर हो जाती है फेरोमैग्नेटिक मटेरियल के, ठीक है। तो आप देखोगे कि इस टेम्परेचर पे ये जो पॉइंट होता है इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, क्यूरी टेम्परेचर। और क्यूरी टेम्परेचर वो टेम्परेचर होती है जिस पे जो फेरोमैग्नेटिक मटेरियल होती है वो कन्वर्ट हो जाती है पैरामैग्नेटिक मटेरियल, ठीक है, मतलब पैरामैग्नेटिक मटेरियल की प्रॉपर्टीज उसमें आ जाती है, अपने मैग्नेटिज्म को लूज़ कर देती है। तो क्यूरी टेम्परेचर वही होती है कि the temperature at which ferromagnetic material becomes paramagnetic material, ठीक है, पैरामैग्नेटिक मटेरियल। आई होप कि आपको समझ में आया होगा। तो इसका तीसरा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। आगे चलते हैं हम लोग। अगला हमारा क्वेश्चन है कि a relaxation oscillator is one which. तो रिलैक्सेशन ऑसिलेटर, ये देखिए कई जगह पे मैंने इसको देखा है कि कई सारे एग्जाम्स में पूछा है a relaxation oscillator is one which. तो रिलैक्सेशन जो ऑसिलेटर होता है वो प्रोड्यूस करता है नॉन साइनोसॉइडल आउटपुट, ठीक है, नॉन साइनोसॉइडल आउटपुट ये प्रोड्यूस करता है। काफ़ी फेमस क्वेश्चन है, कई बार पूछ चुका है, तो ये वाला इसका ऑप्शन गलत है, चौथा ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है the type of amplifier which exhibits cross over distortion in its output. आप देखे होंगे कि अभी इससे पहले भी एक क्वेश्चन पूछा था class A, class B, class C वाले, अ, ऑसिलेटर पे, ठीक है। तो ऑसिलेटर आपका काफ़ी इंपॉर्टेंट चैप्टर नजर आ रहा है, ठीक है। तो ऑसिलेटर तो आपको बहुत अच्छे से पढ़ना है, और इसमें जो class A, class B, class C है, इसके हर एक प्रॉपर्टीज़, हर एक जो भी इसका, अ, इसके बारे में दिया गया हो उसको आपको एक बार देखना है, क्योंकि ये इंपॉर्टेंट है। इससे दो क्वेश्चन अब तक आ चुके हैं। तो यहाँ पे जो हमसे पूछा गया है कि the type of amplifier which exhibits cross over distortion in its output. तो डिस्टार्शन तो लगभग सभी देते हैं, बट जो सबसे अधिक देता है वो क्लास बी का देता है, ठीक है। तो क्लास बी इसका क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। Class B distortion actually on off के बीच का टाइम होता है, ठीक है। अगर वो ज़्यादा है तो डिस्टार्शन काफ़ी अच्छा दे रहा है, मतलब क्रॉस ओवर डिस्टार्शन काफ़ी ज़्यादा आ रहा है, तो क्लास बी का अधिक होता है और ये क्रॉस ओवर डिस्टार्शन एग्जिबिट करता है। अब अगले क्वेश्चन पे बढ़ जाते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन हमारा है सेवेंटी सिक्स नंबर का, कि ये भी एक देखिए ट्रांजिएंट का क्वेश्चन है। An R C circuit has an R of ten kilo ohm and C हमारा गिवन है। The applied voltage for the charging is thirty six volt. मतलब सिंपल सी बात है कि ये कोई कैपेसिटर है, ठीक है, सॉरी यहाँ पे कोई कैपेसिटर है, इसको हमको चार्ज करना है और यहाँ पे एक रजिस्टर लगा हुआ है, ठीक है, रजिस्टर, और आपको अप्लाइड वोल्टेज कितना है, अप्लाइड वोल्टेज जो है वो आपका थर्टी सिक्स वोल्ट है। तो ये पूछ रहा है कि ये कैपेसिटर कब ट्वेंटी फोर वोल्ट चार्ज हो जाएगा, किस टाइम पे, वो हमको टाइम बताना है, ठीक है। तो देखिए ट्रांजिएंट का काफ़ी अच्छा खासा क्वेश्चन, दो क्वेश्चन अब तक आ चुका है, तो इसका मतलब ट्रांजिएंट भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। चार मतलब कि दो नंबर तो आपके ट्रांजिएंट से ही पूछ रहे हैं, ऑसिलेटर्स बताइए दो नंबर का पूछ दिया। तो इसको कैसे हमको सॉल्व करना है, देखिए टाइम ज़्यादा ना जाए इसलिए मैंने पहले ही सॉल्व करके रखा है कि कुछ इस तरीके का हमसे क्वेश्चन पूछा था। एक कैपेसिटर उसको चार्ज करना था, कैपेसिटर की वैल्यू गिवन है, रजिस्टर की वैल्यू गिवन है और अप्लाइड वोल्टेज गिवन है। तो अगेन हम वहीं अगर हम यूज़ करें कि हमको यहाँ पे इनिशियली कितना वोल्टेज रहा होगा। देखिए चार्ज करने का मतलब पहले तो ये छत्तीस वोल्ट नहीं दिया गया था, चार्ज करने के लिए ही दिया गया है। तो जैसे ही चार्ज करने के लिए मान लीजिए स्विच ओपन था, अब हम लोग चार्ज करने के लिए छत्तीस वोल्ट देते हैं तो स्विच क्लोज करेंगे तभी तो देगा आगे। तो स्विच को क्लोज करते ही यहाँ पे जो वोल्टेज होगा वो कितना आएगा, देखिए पहले इनिशियली तो कुछ नहीं था यहाँ पे वोल्टेज, ठीक है, जीरो था, ठीक है, जीरो, ओके, यहाँ पे इनिशियली कुछ नहीं था। लेकिन जब हम इसको क्लोज कर दिए, स्टेडी स्टेट में जब जाएंगे, काफ़ी देर हो गया, लाखों हज़ारों साल हो गए, तो यहाँ पे जो कैपेसिटर की वैल्यू होगी ऑटोमेटिक ये छत्तीस का छत्तीस पूरा यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है, इसके यहाँ वी सी छत्तीस वोल्ट हो जाएगा। तो इनफाइनाइट पे हमारा छत्तीस वोल्ट हो जाता है। शुरुआत में कुछ नहीं था, जैसे स्विच ऑन किए तो ये चार्ज होते होते ये फुली चार्ज हो गया और छत्तीस वोल्ट पे हो गया। तो वी जीरो हमको पता चल गया, वी इन्फिनिटी पता चल गया, टाइम कांस्टेंट हमको पता है कि इसका आर सी होता है, ठीक है, आर इक्विवेलेंट सी इक्विवेलेंट, तो उससे हमने टाइम कांस्टेंट भी निकाल लिया। अब हम इसको क्या करते हैं, जो हमने आपको इससे पहले भी एक फार्मूला बताया था ऐसा कि ये हम यूज़ करते हैं कि किसी भी टाइम के लिए अगर हमको पता करना हो किस टाइम पे वोल्टेज की या करंट की क्या वैल्यू है, तो ये फार्मूला यूज़ कर देंगे। तो हमको चौबीस चाहिए, वी टी यहाँ पे मान लेते हैं हम लोग, V T is equals to वो चौबीस चाहिए कि at which time T V T हमारा चौबीस हो जाएगा। तो चौबीस हमको पता है, इन्फिनिटी वाला वोल्टेज भी पता है, इनिशियल वोल्टेज भी पता है, सब कुछ, टाइम कांस्टेंट भी पता है हमको ये वाला। तो उसमें जब हम पुट कर देंगे सारी चीज़ें तो हम देखेंगे कि हमारा इक्वेशन रिड्यूस होते होते कुछ ऐसा हो जाएगा। यहाँ पे मुझे ये नहीं समझ में आ रहा है कि क्यों ऐसा पूछा गया, क्योंकि यहाँ पे L N one by three आ गया। जब तक हमको L N one by three की वैल्यू नहीं पता होगी तो हम कैसे पता कर पाएंगे। तो L N one by three देखिए इतना हो जाएगा, और यहाँ से क्योंकि ई जो होता है वो अगर हम एल एन दोनों साइड ले लेंगे, जैसे यहाँ पे है ई, दोनों साइड एल एन ले लेंगे तो ई हमारा ख़त्म हो जाता है, क्योंकि बेस में ई है और बेस में अगर सेम होता है तो वहाँ से जो लॉग होता है लॉगरिथमिक टर्म वो हट जाता है, ठीक है, लॉगरिथमिक टर्म। और इधर एल एन ले लें, दोनों साइड एल एन लेना था हमको, इससे हमारा ये वैल्यू आ गया, और दोनों तरफ माइनस माइनस था तो माइनस माइनस क्या हो गया है, कट गया है, इससे टी हमारा क्या आ गया है, इतना आ गया है, जिसको सॉल्व करने पे हम देख सकते हैं कि हमारा इतना आ जाएगा। अब यहाँ पे एक दो तीन अगर अंक के बाद हम दशमलव लगा देते हैं तो zero point five four nine three milli ampere हो जाएगा, ठीक है। तो जो इसका सही आंसर हो जाएगा वो कौन सा हो जाएगा, तीसरा वाला, zero point five four nine milli second, sorry यहाँ पे सेकेंड्स क्योंकि टाइम हमको बताना था, ठीक है, तो यहाँ पे मिली सेकेंड हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। देखिए अगला क्वेश्चन हमारा है सेवेंटी सेवन नंबर का कि bandwidth requirement for amplitude modulated wave is. अब कह रहा है बैंडविड्थ रिक्वायरमेंट कितनी होती है फॉर एम्पलीट्यूड मॉडुलेटेड वेव। देखिए एम्पलीट्यूड मॉडुलेटेड वेव जो होती है वहाँ पे यदि हम बात करें तो जब हम इसको मॉडुलेट करते हैं ना तो इस दो दो इसके साथ फ्रिक्वेंसी होती है, एक तो मॉडुलेटेड फ्रिक्वेंसी होती है और एक कैरियर वेव होता है। तो उससे आप देखोगे तो ये कुछ इस तरीके का पैटर्न बनाता है, ठीक है। ये ज़रूरी नहीं कि इसी शेप में हो, ट्रायंगल भी हो सकता है। तो यहाँ पे हम लोग देखते हैं कि ये लोअर वाले पोर्शन पे क्या होता है, यहाँ पे F C minus F M होता है और यहाँ पे F C plus F M होता है। बस एक रफ आइडिया दे रहे हैं। तो ये इसके बीच का ये जो है ना पार्ट, यही हमारा बैंडविड्थ है। तो ये बैंडविड्थ निकालने के लिए हमको क्या करना पड़ेगा, यहाँ से यहाँ का पूरा डिस्टेंस इतना है, ठीक है, F C plus F M, और यहाँ से यहाँ का जो डिस्टेंस है वो F C minus F M है। तो यदि हमको ये वाला निकालना है तो हम इस बड़े वाले में से इस छोटे वाले को यदि घटा दें तो यही हमारा बचेगा बैंडविड्थ, ठीक है। तो जो डेल्टा एफ मान लेते हैं हम बैंडविड्थ है, तो डेल्टा एफ कितना हो जाएगा, इस बड़े वाले में से इस छोटे वाले को घटा देते हैं तो ये हो जाएगा F C plus F M minus bracket में F C minus F M. अब यहाँ देखेंगे एफ सी से एफ सी कट जाएगा, ये माइनस यहाँ पे जाकर के प्लस बना देगा, तो एफ एम और एफ एम मिलकर के टू एफ एम हो जाएंगे, ठीक है, टू एफ एम। इसका मतलब है कि जो हमारा बैंडविड्थ है वो टू एफ एम के बराबर हो जाएगा। तो इसका पहला आंसर है कि टू एफ एम, जहाँ पे एफ एम क्या है हमारा हाईएस्ट मॉडुलेटिंग फ्रिक्वेंसी है। तो I hope कि आपको समझ में आया होगा। तो इसका पहला वाला आंसर क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन देखिए बिल्कुल नेटवर्क थ्योरी पर है, बस इसमें एक डायोड दिखा दिया है और ये बस मिक्सअप है थोड़ा सा, नेटवर्क थ्योरी में पूरा लगाना है हमको। यहाँ पे रिजल्टिंग करंट हमको पता करना है थ्रू द सर्किट, यहाँ पे करंट कितना है ये आई। देखिए ऐसे क्वेश्चंस में हमको क्या करना होता है कि यहाँ पे जो टेन वोल्ट दिया गया है ना, जो प्लस में है, ठीक है, टेन वोल्ट प्लस में है तो यहीं पे आप प्लस कर लो ऐसे, और यहाँ पे माइनस कर लो और इसको एक सोर्स की तरह दिखा दो कि ये टेन वोल्ट है। अब यहाँ से आगे चले जाओ, ये आपको गिवन है रेजिस्टेंस। इसके बाद डायोड अगर हमारा ऐसे है तो ये प्लस और माइनस ऐसे बनाता है, इसकी पोलरिटी होती है, तो एक तरह से इसको भी आप दिखा दो ऐसे ही वोल्टेज सोर्स की तरफ प्लस और माइनस, क्योंकि यहाँ पे ड्रॉप देगा जीरो पॉइंट सेवन का। उसके बाद आप नीचे आओगे ऐसे ऐसे, यहाँ पे देखिए माइनस पाँच है, तो जो रहता है उसी को पहले दिखा दो माइनस प्लस। जैसे यहाँ पे प्लस है तो प्लस को मैं इसके जस्ट पास में दिखाया हूँ, ठीक है। तो इससे आप कभी भूलोगे नहीं कि हमको कौन सा लिखना है। जैसे माइनस पाँच है तो ये हमारा हो गया माइनस पाँच, और इसको आप ग्राउंड कर दो इधर, ठीक है। पाँच वोल्ट अब केवल लिखो क्योंकि हमने पोलरिटी दिखा दी। अब यहाँ पे देखिए जो माइनस है वहीं यहाँ पे लिख दो बस। अब इसमें आप आराम से के सी एल अप्लाई कर दो, देखिए आराम से आपका आंसर आ जाएगा। कैसे अप्लाई करते हैं, के सी एल नहीं के वी एल अप्लाई कर देते हैं। तो यहाँ पे दस है, देखिए जो पोलरिटी में ऐसे अगर चल रहा हूँ तो जो मेरे लास्ट में आता जाएगा उसी को मैं लिखूंगा। जैसे ऐसे मैं चल रहा हूँ तो लास्ट में हमारे प्लस आ रहा है तो यहाँ पे मैंने प्लस दस लिख लिया। उसके बाद यहाँ पे आएंगे तो ये फोर पॉइंट सेवन है और इसकी पोलरिटी ऐसे होती है तो माइनस से निकल रहे हैं तो माइनस फोर पॉइंट सेवन के, और इसके साथ में क्योंकि वोल्टेज ड्रॉप देखना है तो I current flow हो रही है तो आई हो जाएगा। उसके बाद यदि हम आगे आएंगे तो ये जीरो पॉइंट सेवन का ड्रॉप है और ये भी माइनस से निकल रही है करंट, तो जीरो पॉइंट सेवन लिख लिया हमने। और आगे जाएंगे हम लोग तो यहाँ प्लस और माइनस का ड्रॉप है और टू पॉइंट टू के इसकी वैल्यू है, तो माइनस से निकल रहे हैं तो टू पॉइंट टू के और इसमें आई का मल्टीप्लाई कर देंगे तो वोल्टेज ड्रॉप हो जाएगा। और लास्ट में हम देखेंगे कि ये प्लस से निकल रहा है, ठीक है, यहाँ से करंट प्लस से निकल रही है तो प्लस फाइव लिख देंगे। अब आपकी इक्वेशन के वी एल का बन गया है, अब इससे कभी गलत नहीं होगा। अब देख लो कि दस यहाँ पे है, पाँच यहाँ पे, पंद्रह, और उसमें से जीरो पॉइंट सेवन अगर घटा देंगे तो ये हो जाएगा आपका टोटल चौदह दशमलव तीन, और यहाँ पे आपका फोर पॉइंट सेवन के है और यहाँ पे टू पॉइंट टू के है। जब इसको जोड़ दोगे तो ये सिक्स पॉइंट नाइन हो जाएगा। जब आप इसको सॉल्व करोगे तो ये के में है और ये वोल्टेज में है, तो ऑब्वियसली आंसर जो मिली एम्पियर में आने वाली है और छः दूनी के बारह होता है लगभग, तो दो दशमलव जीरो सात के करीब इसका आंसर आ जाएगा सॉल्व करने पे, ठीक है। तो ये वाला इसका आपका राइट आंसर हो जाएगा। तो I hope कि आपको ये समझ में आया होगा कि मैंने क्या किया, कैसे पोलरिटी करी। आप हो सकता है कि इससे ठीक उल्टा लेते हो, तो ठीक है, अपने अपने तरीके से आप कर सकते हो। चलिए बढ़ते हैं अब अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला जो क्वेश्चन हमारा है, अगला क्वेश्चन है using the method of mesh current any resistance common to two meshes has. तो देखिए using the method of mesh current any resistance common, तो मेश समझ लीजिए हम ऐसा कुछ भी बना लेते हैं यहाँ पे एक, ठीक है, और ये हो गया हमारा ऐसा कुछ। अब दो मेश हो गया हमारा, यहाँ पे एक मेश ये और एक मेश ये। अब ये पूछ रहा है कि any resistance common to two mesh, अब ये दो मेश है, इसमें ये रेजिस्टेंस कॉमन है, तो उसमें पूछ रहा है कि टू अपोजिंग मेश करंट होता है या वन कॉमन मेश करंट होता है या जीरो करंट। तो इसमें जो करंट फ्लो हो रही है ये दोनों में कॉमन ही होती है, ठीक है। जैसे यहाँ पे ये ऐसे आ रही है और एक ऐसे आ रही है, तो दोनों में एक कॉमन होती है, तो वन कॉमन मेश करंट हो जाएगा इसका सही ऑप्शन, सही आंसर, ठीक है। तो I hope कि आपको ये समझ में आया होगा। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन हमारा जो एटीन एट्टी नंबर का है कि the relation between emitter efficiency Transport factor and current gain alpha. देखिए ये दो बार क्वेश्चन आ गया। इमीटर एफिशिएंसी आपसे अभी पहले पूछा हुआ था जस्ट, ठीक है, प्रीवियस वाले वीडियो में आपने देखा होगा। तो इमीटर एफिशिएंसी हमने वहाँ पे आपको बताया था और ट्रांसपोर्ट फैक्टर नहीं बताया, तो ट्रांसपोर्ट फैक्टर भी बता देते हैं और करंट गेन, इनके बीच में रिलेशनशिप बताना है। तो यहाँ पे जो अल्फ़ा होता है हमारा वो इमीटर एफिशिएंसी और ये जो ट्रांसपोर्ट फैक्टर है बीटा, इसका प्रोडक्ट होता है, ठीक है, अल्फ़ा। इसको प्रूफ भी कर देते हैं। देखिए अल्फ़ा हमने सॉरी यहाँ पे जो इमीटर एफिशिएंसी हमने आपको बताया था वो हमने क्या बताया था, I E P upon I E P plus I E N, मतलब emitter current due to hole upon emitter current due to hole plus emitter current due to electrons, और इन टू बीटा आपको पता है बीटा क्या होता है हमारा, uh, या ट्रांसपोर्ट फैक्टर। ट्रांसपोर्ट फैक्टर जो होता है I C upon I E P होता है, ठीक है, ट्रांसपोर्ट फैक्टर। अब यहाँ से आप देख सकते हो कि ये जो है हमारा टोटल, ये क्या है हमारा, ये हमारा आई ई मतलब टोटल इमीटर करंट है। तो आई ई पी से आई ई पी कट गया, अब आई सी अपान आई ई ये क्या बनाएगा हमारा, अल्फा ही तो बनाएगा। अल्फा हमारा क्या होता है, करंट गेन, और ये हमारा आई सी अपान आई ई ही होता है। तो इसका मतलब ये प्रूफ हो गया। तो अल्फा जो होता है हमारा गामा इंटू बीटा होता है। तो ये वाला तीसरा ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। गामा नहीं है ये, एक्चुअली इफिशियंसी का सिंबल है, सॉरी। तो इफिशियंसी इंटू ट्रांसपोर्ट फैक्टर, ठीक है, एफिशिएंसी ऑफ एमीटर। तो तीसरा वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। तो आई होप कि यहाँ तक आपको समझ में आया होगा। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इसी तरह से अगले कॉन्सेप्ट के साथ। तब तक के लिए टाटा, बाय बाय।